हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिल्पा, स्वागत है आपका हमारे किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं सूरन का कोफ्ता। इसे बनाना बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को शुरू करते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। kofta बनाने के लिए हमने उबला हुआ दो आलू लिया है, उबला हुआ suran ले लिया है। इन दोनों को मैश कर ले या कद्दूकस कर ले। तो हमने आलू और suran को कद्दूकस कर लिया है। तो अब हम इसमें बेसन डालेंगे। तो बेसन हम दो से तीन बड़े चम्मच ले लेंगे। सारा बेसन हमें एक साथ यूज नहीं करना है। तो यहाँ पर हमने तीन बड़े चम्मच बेसन ले लिया है। अब हम आधी छोटी चम्मच Ajwain डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच हम हल्दी पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच हम Garam masala powder डाल देंगे, नमक हम ज़रा सा डालेंगे। तो सारी चीज़ों को हमने डाल दिया है। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। चम्मच से या हाथों की मदद से हमें इसे अच्छी तरीके से मिला लेना है। तो ये देखिए, मैं हाथों से मिक्स कर रही हूँ। तो सारा डो हमारा अच्छी तरीके से मिल गया है। डो हमारा रेडी है। तो अब हम छोटे छोटे kofta बॉल्स बना लेंगे। तो हाथों में तेल लगाकर हम छोटे छोटे पीस में गोले आकार में kofta बॉल्स बना लेंगे। आप अपने मनपसंद आकार का kofta जो है वो तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए, हमने यहाँ पर कुछ kofta बॉल बना लिया है। अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। kofta को फ्राई करने के लिए पहले से हमने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें एक एक करके अपने सारे kofta बॉल डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने छः से सात पीस kofta बॉल जो है वो डाल दिया है। अब हम इसे हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पका लेंगे। कोफ्ते को हमें तब तक नहीं पलटना है जब तक कि यह नीचे से अच्छी तरीके से क्रिस्पी ना हो जाए। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, नहीं तो क्या होगा कि kofta जो है वो फूट जाएगा। kofta बॉल नीचे से क्रिस्पी हो गया है। तो अब हम इसे करछी की मदद से पलट लेंगे। तो ये देखिए, नीचे का सतह जो है वो बहुत ही अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो गया है। तो इसे हम बीच बीच में इसे चारों तरफ अच्छी तरीके से चलाते रहेंगे। kofta जो है वो हमारा फ्राई हो गया है। तो गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए, kofta हमारा फ्राई हो गया है। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे।
Gravy बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो टमाटर लिया है, दो प्याज लिया है, लहसुन लिया है, अदरक लिया है। एक प्याज हम तड़का देने के लिए यूज करेंगे। टमाटर और प्याज की हम प्यूरी तैयार कर लेते हैं। खड़े मसाले देख लेते हैं। खड़े मसाले में हमने एक तेज़पत्ता लिया है, एक बड़ी इलायची, चक्रफूल लिया है, तीन से चार काली मिर्च, दालचीनी की एक स्टिक। अब हम चलते हैं अपनी मेन डिश की तरफ। तो मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई लिया, उस कढ़ाई में हम दो से तीन बड़े चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल हमारा गर्म हो गया तो जीरा डाल देंगे, खड़े मसाले डाल देंगे हम इसमें। गैस का फ्लेम अभी हम मीडियम करेंगे। इन सारे मसालों को अच्छे तरीके से हमें पका लेना है। खड़े मसाले हो गए हैं तो अब हम इसमें अदरक और लहसुन का कूटा हुआ पेस्ट डाल देंगे, या फिर आपके पास लहसुन और अदरक का पेस्ट है तो आप वो भी यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर कूटा हुआ अदरक डाल रही हूँ। इसे हमें अच्छी तरीके से पका लेना है, मतलब इसका जो कच्चापन है वो अच्छी तरीके से निकल जाए तब तक हमें इसे पकाना है। हरी मिर्च डाल देंगे हम तीन से चार बारीक कटा हुआ। इन सारी चीज़ों को हमें मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पका लेना है। अदरक और लहसुन का कच्चापन निकल गया है तो हम इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज हमने बारीक काट लिया है। प्याज को भी हमें गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। हमें प्याज को हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है, नहीं तो क्या होगा कि वो बहुत ही जल्दी ब्राउन हो जाएगा और इससे उसका टेस्ट जो है वो कड़वा हो जाएगा। तो ध्यान रहे प्याज को हमें लो फ्लेम पर ही पकाना है। तो प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें प्याज और टमाटर की प्यूरी डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने प्यूरी को डाल दिया है। इसे हमें ढककर दो तीन मिनट तक पका लेना है। गैस का फ्लेम मीडियम कर दें और मसालों को ढक दें। ढककर मसालों को अच्छी तरीके से हमें पका लेना है। अब हम वापस ढक्कन हटाकर मसालों को चेक कर लेते हैं। तो मसालों से जब तक तेल ना छूटे तब तक हमें इसे पकाना है। तो वापस हम इसका ढक्कन लगा देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे पका लेना है। वापस से हम ढक्कन हटाएंगे और मसालों को हम चला लेंगे। मसालों को हमें ऐसे बीच बीच में चेक करते रहना है। तो अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे, जिसमें हम एक चम्मच धनिया पाउडर लेंगे, आधे छोटे चम्मच हल्दी पाउडर लेंगे, आधे छोटी चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर लेंगे, गरम मसाला लेंगे, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे। नमक ध्यान से लेंगे क्योंकि हमने नमक पहले भी यूज किया है। तो इन सारे मसालों को हम एक बार अच्छी तरीके से मिला देते हैं। तो सारे मसालों को हमें तेल छूटने तक बहुत ही अच्छी तरीके से पका लेना है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, एक बार मिला लेंगे इसे।
अब हम इसका ढक्कन लगा के वापस ढककर सारे मसालों को तेल छूटने तक अच्छे तरीके से पकाएंगे। तो ढक्कन हटाकर हमें बीच बीच में इसे चेक करते रहना है। चला लेंगे एक बार इसे हम। वापस से हम ढक्कन लगाकर इसे अच्छे तरीके से पकाएंगे। ढक्कन हटाकर हम मसालों को चेक कर लेंगे। तो ये देखिए मसाला हमारा जो है वो लगभग पक चुका है। तो इसे हम एक से दो बार और पका लेंगे। मसालों को हमें बीच बीच में ऐसे चेक करते रहना है, नहीं तो क्या होगा कि मसाले हमारे पैन में लग जाएंगे तो जल भी सकते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, इसे बार बार हमें ढक्कन हटाकर ऐसे चेक करते रहना है। तो ये देखिए सारे मसाले जो हैं वो बहुत ही अच्छे तरीके से पक गए हैं, मसालों से तेल भी निकल गया है। तो अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर इसमें डेढ़ कप पानी ऐड करूँगी। आपको ग्रेवी कितनी गाढ़ी पसंद है वो आप अपने हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। तो पानी डालने के बाद हमें इसका ढक्कन लगाकर ग्रेवी पकने तक हमें इसे पकने देना है। तो इस सूरन की सब्ज़ी को बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपके घर में कोई सूरन की सब्ज़ी नहीं खाता है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो ग्रेवी जो है वो हमारी पक चुकी है। तो एंड में हम इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल देंगे। तो मैंने कसूरी मेथी ऐड कर दिया है, इसे मिला लेंगे एक बार ऐसे। अब हम फ्राई किए हुए kofta बॉल्स को डाल देंगे। kofta डालते समय आप एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखें कि जो गैस की फ्लेम है वो बिल्कुल लो होना चाहिए, नहीं तो क्या होगा ग्रेवी बहुत ही जल्दी सोख जाएगा। तो बस हमें इसे एक दो बार ऐसे चला लेना है। तो kofta जो है वो हमारा बनके रेडी हो चुका है। कैसी लगी आज की हमारी यह सूरन के कोफ्ते की रेसिपी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.